नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज हम जानेंगे 300 लीटर hard top type deep freezer में अगर आपको एपरेटर की पाइप दोबारा से बिछानी है यानी उसे रिकॉइल करना है तो आपको कितने नंबर की और कितनी लंबी पाइप इस्तेमाल करनी है और कौन सी कैपलरी का आप इस्तेमाल करेंगे, ये सभी बातें मैं आपको सिर्फ दो मिनट में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपका deep freezer air cooled condenser वाला है, जैसा अभी आप साइड में देख पा रहे हैं, तो आपको जो पाइप इस्तेमाल करनी है एपरेटर के लिए वो अड़सठ फुट लंबी और पाँच सोलह के साइज़ की पाइप आपको उसमें डालनी है। और अगर कंडेंसर स्किन वाला है यानी जैसा अभी आप साइड में देख पा रहे हैं, तो आपको पाइप की लंबाई 80 फुट कर देनी है, लेकिन पाँच सोलह का ही साइज़ वो रहेगा। कैपलरी की बात करते हैं, अगर एयर कूल्ड कंडेंसर वाला Deep Freezer है तो आपको कैपलरी इस्तेमाल करनी है इकतीस नंबर की बारह फुट कैपलरी, और अगर स्क्रीन टाइप वाला कंडेंसर है तो आपको इकतीस नंबर की ही कैपलरी तेरह फुट इस्तेमाल करनी है। तो दोस्तों ये वो डाटा है जो आपके काम आएगा।